Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। आज के इस video के अंदर हम बात करेंगे looping in PLC, मतलब पीएलसी के अंदर आप looping system को कैसे लगा सकते हैं उसको हम यहाँ पर देखेंगे। Looping system in the sense मैं आपको बात करना चाहूँ यहाँ पर कि आपके पास एक प्रोसेस हो रहा है, उस प्रोसेस के कंप्लीट होने के बाद आपका जो प्रोसेस है वो रिवर्स स्टार्ट हो जाना चाहिए। मतलब मैं यहाँ पर सिंपल सा कहना चाहूँ, यहाँ पर बात करें, मान लेते हैं आपके पास एक लैंप है, ये लैंप है आपके पास यहाँ पर, ये लैंप क्या कर रहा है, यहाँ पर आपके पास क्या आ रहा है, ऑन हो रहा है। फर्स्ट टाइम फॉल आपके पास क्या हो रहा है, ऑन हो रहा है। एंड आपके पास बात करें जीरो सेकंड के ऊपर, मतलब आपका जो स्टार्टिंग सेकंड है उसको मान लेते हैं जीरो सेकंड के लिए स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर जीरो सेकंड पर। और यहाँ पर मैं दे देता हूं कि टेन सेकंड तक आपके पास क्या होना चाहिए, लैंप आपके पास क्या रहना चाहिए, ऑन हो जाना चाहिए। क्लियर। उसके बाद आप चाहते हैं कि आपका जो सिस्टम है वो यहाँ पर क्या होना चाहिए, ऑफ हो जाना चाहिए। Then आपका सिस्टम जो है वो वापस ऑफ हो गया। ऑफ होने के बाद वापस क्या होना चाहिए, ऑन होना चाहिए। Then उसके बाद फिर से बात करें, ये पांच दस सेकंड तक ऑन रहेगा, उसके बाद फिर से क्या होगा, ऑफ होगा, फिर वापस क्या होगा, ऑन होगा, then आपके पास ऑफ होगा। तो ये जो सिस्टम कहलाता है ये आपके पास क्या कहलाता है, looping system कहलाता है। और आज हम यही looping system के बारे में बात करेंगे कि पीएलसी के अंदर हम looping system कैसे दे सकते हैं। यहाँ पर एलन ब्रैडली पीएलसी के अंदर looping system देने का तरीका क्या है उसको जरा समझेंगे। देखिए वैसे तो बात करें आपके पास ऐसा कोई आपके पास बिट्स नहीं होती है जिसके थ्रू आप looping system दे सकते हैं, बट यहां पर बात करें तो हमारे लॉजिक्स के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, looping system लगा सकते हैं। अब देखिए looping system कहां पे काम आता है, क्यों जरूरी है, उसके लिए हम बात करें यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं बताता हूं looping system आपके पास कहां काम आता है। जस्ट लाइक मान लेते हैं आपके पास एक प्लांट है, ओके, उस प्लांट के अंदर आपके पास मान लेते हैं कि आपके पास एक पैकेजिंग का प्लांट है। यहाँ पर आपके पास मान लेते हैं, आपके पास यहाँ पर मान लेते हैं कि आपका जो फूड पैकेजिंग का प्लांट है। अब देखिए प्लांट जो है वो स्टार्ट यहाँ से हो रहा है और स्टार्ट हुआ, सबसे पहले आपके पास क्या आएगा, एक बॉक्स आएगा। ओके, बॉक्स आने के बाद यहाँ पर ये जो बॉक्स है वो यहाँ से यहाँ तक जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपके पास क्या होगा, इस कंटेनर को यहाँ पे पहुंच जाएगा। उसके बाद आप इसके अंदर कंटेनर के अंदर जो भी चीज डालना चाहते हैं वो यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद देखिए बॉक्स यहाँ पर थोड़ा सा और आगे जाएगा। उसके बाद फिर से आपके पास बॉक्स यहाँ पर रुकेगा। रुकने के बाद आपके पास यहाँ पर इसका क्या होगा, पैकेज हो जाएगा। यस, यहाँ पर आपके पास क्या होगा, पैकेजिंग हो जाएगी यहाँ पर। ओके, पैकेजिंग होने के बाद यहाँ पर ये जो बॉक्स जाएगा और ये कहाँ चला जाएगा, डिलीवरी के ऊपर चला जाएगा। राइट, ये कहाँ चला गया, यहाँ पर डिलीवरी के लिए चला गया। अब यहाँ पे बात करें, ये तो आपके पास एक बॉक्स का सिस्टम हो गया। अब यही जो प्रोसेस है आपके पास बात करें एक दूसरे बॉक्स के साथ करवाना है, यही प्रोसेस आपके पास तीसरे बॉक्स के साथ करवाना है, यही प्रोसेस आपको चौथे बॉक्स के साथ करवाना है। तो आपका जो यहां पर बात करें, आपका जो कन्वेयर बेल्ट है, कन्वेयर बेल्ट है यहाँ पर, कन्वेयर बेल्ट आपके पास क्या होगा, यहां पर आएगा, पैकेजिंग डाउन हो गया यहाँ पर। Then उसके बाद आपका कन्वेयर बेल्ट वापस यहाँ मूव करेगा, फिर उसके बाद कन्वेयर बेल्ट वापस यहाँ आएगा, उसके बाद कन्वेयर बेल्ट फिर वापस आएगा। मतलब आपको कन्वेयर बेल्ट का पूरा क्या है, एक रोटेशन सिस्टम बनाना है। या फिर बात करें आपका जो बॉक्स है उसका रोटेटिंग सिस्टम बनाना है, तो आप क्या करते हैं, लूप का इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए लूप का इस्तेमाल करने के लिए पीएलसी के अंदर आपके पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं होता या फिर ऐसी कोई बिट्स नहीं होती है, यस, जिसका थ्रू आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। आपको अपने लॉजिक्स लगाने होते हैं, उस लॉजिक्स को आज हम यहाँ पर समझने वाले हैं।
उसके लिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं। यहाँ पर एग्जाम्पल ये है कुछ इस तरह से कि आपके पास दो लैंप है, मतलब मान लेते हैं ये लैंप वन है और ये क्या है, लैंप टू है। मैं मान लेता हूं ये लैंप वन है और ये क्या है, लैंप टू है। आपका जो फर्स्ट लैंप है वो मान लेते हैं यहाँ पर क्या होगा, 15 सेकंड के लिए क्या होगा, ऑन होगा। उसके बाद लैंप आपका वन जो है, यस, वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए 15 सेकंड के लिए क्या होगा, ऑन होगा। देन उसके बाद क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। ऑफ होते ही आपका जो लैंप टू है वो 15 सेकंड के लिए क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, ऑन होगा। देन उसके बाद क्या होगा, ये 15 सेकंड के बाद क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। और ऑफ होते ही आपके पास क्या होगा, लैंप वन ऑटोमेटिकली क्या होगा, ऑन हो जाएगा। देन लैंप वन फिर से 15 सेकंड के लिए ऑन होगा, ये फिर से ऑफ होगा 15 सेकंड के बाद में, तो लैंप टू क्या होगा, ऑन होगा। देन ये फिर से यहाँ जाएगा। इस तरह से आपके पास क्या होगा, पूरा एक रोटेशन प्रोसेस चलेगा। क्लियर होगा होगा आपको यहाँ पर क्या करना है। देखिए आपके पास पहले क्या होगा, 15 सेकंड के लिए lamp one on, then off, then lamp two on, then off, फिर वापस लैंप वन ऑन। ये प्रोसेस आपको फॉलो करवाना है। अब ये प्रोसेस कैसे फॉलो करवा सकते हैं, किस तरह से करवा सकते हैं, किस तरह से लॉजिक्स लगाना पड़ता है यहाँ पर, उन सभी के बारे में आज हम यहाँ पर बात करते हैं। तो चले पीएलसी के अंदर, पीएलसी के थ्रू यहाँ पर समझते हैं यहाँ पर किस तरह से प्रोसेस होगा। तो पीएलसी के अंदर हम आ चुके हैं। पीएलसी के अंदर आने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर रंग्स को ऐड कर देता हूँ। क्लियर, मैंने कुछ रंग्स को ऐड किए। अब देखिए सबसे पहले हमारे लिए क्या होना चाहिए, एक आपके पास ऑन प्रेस बटन होना चाहिए, एक आपके पास ऑफ प्रेस बटन होना चाहिए। मतलब आपके पास दो बटन प्रेस होने चाहिए, जहां पे पहले बटन को पुश करूं तो आपके पास ऑन होनी चाहिए, देन दूसरे बटन को पुश करूं तो आपके पास पूरी मशीनरी शटडाउन हो जानी चाहिए। तो मुझे दो चाहिए यहाँ पे पुश बटन। अब देखिए यहाँ पर मैं पहले भी बता चुका हूं कि जब आप पीएलसी का यूज करते हैं, जस्ट लाइक मैंने यहाँ पर क्या किया, पीएलसी के अंदर यूज किया, तो पीएलसी के बाहर जो हम यहाँ पे पुश बटन लगाते हैं वो हम यहाँ पर दो पुश बटन लगा सकते हैं। और वो दोनों पुश बटन क्या होते हैं, यहाँ पर बात करें एनओ पुश बटन और एनसी पुश बटन। अब एनओ पुश बटन को आप एक बार प्रेस करते हैं, देन प्रेस रिमूव करते हैं, तो वो आपके पास क्या होगा, यहाँ पर एनसी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। देन उसके बाद जैसे ही प्रेस रिमूव होगा वापस क्या होगा, एनओ के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे बात करें एनसी के अंदर है तो ये क्या जाएगा, एनओ तक जाएगा और उसके बाद वापस क्या चला जाएगा, एनसी की तरफ चला जाएगा। ये प्रोसेस होता है जब आप प्रेस करते हैं तब तक ही। लेकिन पीएलसी के अंदर हमारे पास टॉगल बटन नहीं होते यहाँ पर। इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, वैसे ही प्री डिफाइंड मान के चलेंगे कि पीएलसी के बाहर आपके पास क्या है, दो पुश बटन लगे हुए हैं और उसके थ्रू ही हम क्या करेंगे, यहाँ पर वर्क करने वाले हैं। क्लियर, तो स्टार्ट करें। यहाँ पर देखिए किस तरह से बनाने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर ले चलता हूँ आपको पीएलसी के अंदर। पीएलसी के अंदर आने के बाद मैं यहाँ पे बात करता हूँ आपके पास। देखिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, एनसी कॉन्टेक्ट लूंगा और दूसरा एनओ कॉन्टेक्ट ले रहा हूँ। एनसी कॉन्टेक्ट क्या करेगा, यहाँ पर आपके पास जो सिग्नल है इसको रिमूव करने का काम करेगा। मतलब आपके पास ये आपके पास क्या करेगा, ऑफ स्विच की तरफ काम करेगा। क्लियर, मैं इसके अंदर देखिए पहले यहाँ पर इनपुट दे देता हूँ इससे रिलेटेड। मैंने यहाँ पर आई कॉलन जीरो स्लैश जीरो यहाँ पर दे दिया इसका इनपुट, और यहाँ पर इसके अंदर कमेंट ऐड कर देता हूँ यहाँ पर।
ओके, कमेंट के अंदर मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कि ये जो काम करेगा वो ऑफ का काम करेगा, मतलब आपको जो सिस्टम है उसे ऑफ करना है तो आप इसका क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। क्लियर, ये मैंने यहाँ पे बना दिया। देन अब बात करते हैं इसके लिए, तो ये जो हमारे लिए होगा, अब मैं इसके लिए आपका इनपुट सेक्शन दे देता हूँ I colon zero slash zero. Okay, and ये जो सेक्शन है ये किसके लिए काम आएगा, यहाँ पर ऑन के लिए काम आएगा। तो एडिट डिस्क्रिप्शन के ऊपर क्लिक करके आ, ये हमारे पास क्या होगा, ऑन पुश बटन की तरफ काम करेगा। क्लियर, तो ये मैंने बना दिया। अब यहाँ पर मुझे क्या देना पड़ेगा, एक आपको आउटपुट कनेक्ट करना पड़ेगा। क्लियर, एंड इसके लिए बात करें, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास इसको यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, होल्ड कर रहा हूँ। होल्डिंग प्रोसेस हमने यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से डिस्कस की है कि आप होल्डिंग प्रोसेस को कैसे लगा सकते हैं। आप लैच और अनलैच के थ्रू भी लगा सकते हैं और आप बिना अनलैच और का यूज करे भी आप होल्डिंग कर सकते हैं अपने सिस्टम को। यदि आपने वो नहीं देखा है तो आप हमारे प्रीवियस वाले वीडियो को लग के देख सकते हैं, राइट। देन चले यहाँ पर होल्डिंग प्रोसेस के लिए, तो देखिए मैंने होल्डिंग के लिए ये दे दिया है। आ, इसके लिए मैं बात करूं यहाँ पर जो मैं इनपुट के अंदर आपका जो आउटपुट है वही होल्डिंग यहाँ दूंगा। अब देखिए आउटपुट के अंदर मैं आज आपको यहाँ पर सिखा बताने वाला हूं कि आप यहाँ पर बाइनरी आउटपुट को भी ले सकते हैं। यस, बाइनरी बिट्स क्या होती है उसके बारे में बात करें यहाँ पर, तो देखिए जब आपके पास पीएलसी के अंदर जो आउटपुट होता है उनकी जो काउंटिंग होती है वो कम होती है। जस्ट लाइक यहाँ पर बात करें आपके पास यहाँ पर सेवन हो सकते हैं, यहाँ पर बात करें फोर्टीन हो सकते हैं। तो जब आपके पास आउटपुट आपके पास कम होते हैं और आप अपने आउटपुट को वेस्ट नहीं करना चाहते, आउटपुट को वेस्ट करना इन द सेंस मतलब आप उसे ओपन नहीं रखना चाहते, किसी और प्रोसेस के लिए काम लेना चाहते हैं पीएलसी के आउटपुट को, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, एक अल्टरनेटिव बाइनरी को सर्च कर सकते हैं। अल्टरनेटिव बाइनरी को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। अब अल्टरनेटिव बाइनरी को कैसे यूज करना है, तो देखिए बाइनरी के लिए आपको जाना है B three colon zero slash zero को आप यूज कर सकते हैं। बाइनरी भी एज ए एक आउटपुट की तरह ही काम करेगा, लेकिन इसका जो सिग्नल है वो बाहर आपको नहीं मिलेगा। ये इंटरनली काउंटिंग करने के लिए काम आता है, या फिर मैं बात करूं इंटरनली आपको प्रोजेक्ट करवाना है, यस इंटरनली आपको वर्क कराना है, तब आपके पास क्या करेगा, ये काम करेगा। क्लियर। अब देखिए ये आउटपुट के अंदर हमने दे दिया है, लेकिन ये क्या करेगा, इंटरनली वर्क करेगा। आपका एक्सटर्नली जो पीएलसी का जो स्लॉट होता है आउटपुट का, वहां पे इसका कोई रोल नहीं है। इस तरह से आप यहां पर समझ लीजिए। ओके, देन बात करें यहाँ पर, तो ये मैंने यहाँ पर क्या दे दिया, एक इमेजिनरी बना दिया और मैंने इसको यहाँ पर लगा दिया एज ए होल्डिंग। ये वाला जो प्रोसेस है वो मेरा होल्डिंग प्रोसेस है। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ आपका डिस्क्रिप्शन के अंदर कि ये मेरे पास क्या करेगा, होल्डिंग के लिए काम आएगा यहाँ पर। ओके, तो ये मेरा होल्डिंग के लिए मैंने यहाँ पर लगा दिया। क्लियर। अब मेरा यहाँ पर तो क्लियर हो गया कि मैंने इनपुट साइड के अंदर आपके पास एक ऑफ बटन दिया, एक ऑन पर्सन दिया, देन एक होल्डिंग के लिए लिया, और मैंने यहाँ पर एक आपके पास आउटपुट ले लिया जहां पर आपके पास क्या है, यहाँ पर एक इमेजिनरी है, या फिर मैं बात करूं आपके पास इनपुट साइज को या आप यूज नहीं करें, एक इमेजिनरी के लिए आप क्या कर रहे हैं, इसको यूज कर रहे हैं, राइट। अब हम बात करते हैं हमारे प्रोसेस के ऊपर कि प्रोसेस के अंदर कैसे काम करवाना है। अब प्रोसेस के अंदर हमें काम करवाना है तो सबसे पहले हमें एक टाइमर की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि देखिए टाइमर की जरूरत क्यों पड़ने वाली है, क्योंकि हमारा जो कंसेप्ट है उसके अंदर मैंने आपको बताया था यहाँ पर कि आपके पास पहला जो लैंप है, वो आपके पास क्या होगा, 15 सेकंड के लिए ऑन रहेगा। अब 15 सेकंड के लिए ऑन कराना है तो आपको किसकी जरूरत पड़ती है, टाइमर की जरूरत पड़ती है। तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ टाइमर को यूज कर रहा हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ पर टाइमर सेक्शन के अंदर यूज किया और मैंने टी ऑन टाइमर यहाँ पे यूज ले लिया है। और टी ऑन टाइमर के अंदर मैं टाइमर की दे देता हूँ यहाँ पर T four, T four colon दे दिया यहाँ पर जीरो, जीरो दे दिया, टी फोर कॉलन जीरो दिया मैंने यहाँ पर। ओके, एंटर किया। और टाइमर के अंदर टाइमर बेस मैंने वन दे दिया है, प्रीसेट वैल्यू मैंने फिफ्टीन डाल दी है, एक्यूमुलेटर की वैल्यू हम यहाँ पर नहीं देने वाले। और टाइमर के अंदर आपके पास देखिए यहाँ पर हमारे पास टाइमर है, आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्टली आप इसे दे सकते हैं। क्लियर। अब मैं बात करूं यहाँ पर तो टाइमर को ऑन करने के लिए मुझे टाइमर का ट्रिगर चाहिए। टाइमर का ट्रिगर मतलब आपके पास एक इनपुट चाहिए। इनपुट चाहिए तो मैंने यहाँ पे क्या किया, आपके पास यूजर के अंदर गया और इनपुट के लिए मैंने इनपुट यूज कर लिया। अब इनपुट को या तो मैं बाहर से प्रेस कर सकता हूँ या फिर देखिए मैंने ऑन और ऑफ दो स्विच बना लिए, उसके अलावा मेरे पास और कोई स्विच ही नहीं है बाहर। मैंने जैसे आपको बताया यहाँ पर कि पीएलसी है आपके पास, पीएलसी के बाहर आपके पास केवल और केवल क्या है, दो स्विच ही है। जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर आपके पास क्या है, पीएलसी के बाहर आपने क्या कर रखा है, केवल और केवल दो स्विच को यूज कर रखा है। ये आपके पास क्या है, आपके पास यहाँ पर एनओ पुश बटन है, दूसरा भी एनओ पुश बटन है, और ये आपके पास क्या है, पीएलसी है, और ये आपके पास आउटपुट लैंप वन है, और ये आउटपुट क्या है, लैंप टू है। क्लियर। और यहाँ पे बात करें एनओ वन एंड एनओ टू आपने यूज कर रखा है। क्लियर, आपके पास दो ही है। और एनओ वन का आप यूज कर रहे हैं किसके लिए, आप यहाँ पर ऑफ के लिए यूज कर रहे हैं और इसको ऑन के लिए आप यूज कर रहे हैं। बस ये दो प्रोसेस ही आपके पास यहाँ पर है। तो इसके लिए अब आप यहाँ पर आउटपुट के अंदर और भी आप इनपुट नहीं ले सकते हैं क्योंकि उसके लिए आपको स्विच देना पड़ेगा बाहर, अब नहीं दे सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, ये जो आपके पास एड्रेसिंग है इसी एड्रेसिंग को यहाँ पर डाल देंगे। ये डालने का तरीका क्या है, यहाँ पर जैसे मैं इसको ऑन करूंगा ये आपके पास ऑन होगा, यहाँ पर ऑन होगा तो ये आपका जो प्रोसेस है वो ऑन होगा, और ऑन होते टाइमर का जो ट्रिगर है उसे क्या मिल जाएगा, ऑन मिल जाएगा। क्लियर। अब यहां पर देखिए टाइमर के अंदर हमारे पास तीन तरीके की बिट्स होती है, यहाँ पर टीटी बिट, डीएन बिट और ईएन बिट होती है। देखिए मैं बात करूं टीटी बिट क्या काम करती है, एक पर्टिकुलर जो टाइम पीरियड आपने दे रखा है उस टाइम पीरियड मतलब प्रीसेट वैल्यू के साथ ही काम करती है। प्रीसेट वैल्यू जब तक चलेगी, प्रीसेट वैल्यू तक चलेगी हमारा एक्यूमुलेटेड वैल्यू, तब तक आपका टीटी बिट ऑन रहेगी। क्लियर। उसके बाद टीटी बिट आपके पास क्या होगी, ऑफ हो जाएगी। देन मैं बात करूं डीएन बिट के बारे में, तो डन बिट क्या करेगी आपके पास बात करें तो वो क्या करेगी, उसके टीटी बिट के ऑफ होते ही आपके पास क्या होगी, डन बिट ऑन होगी और वो कंटिन्यूअसली ऑन तक ही रहेगी। क्लियर। और बात करें इनेबल बिट्स के बारे में, ईएन बिट के बारे में, तो जैसे ही आपका यहाँ पर टाइमर ऑन हो जाएगा, टाइमर ऑन होने के बाद आपका टाइमर चाहे कितने टाइम के लिए भी चले, यहाँ पर आपके पास जो यहाँ पर बात करें इनेबल बिट्स है वो यहाँ पर पहले एक बार ऑन हो गई है तो वो ऑन ही रहने वाली है। क्लियर। तो यहाँ पर मुझे आपका जो लैंप है उसको यहाँ पर क्या करना है, बेसिकली बात करें तो मुझे लैंप को यहाँ पर 15 सेकंड के लिए रन करवाना है। अब जब मुझे लैंप को 15 सेकंड के लिए रन करवाना है, मतलब जो ऑन देना है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, टीटी बिट का यूज करूंगा यहाँ पर। तो मुझे यहाँ पर क्या देना है, टीटी बिट को देना है। तो मैंने यहाँ पर एक बिट मतलब इनपुट सेक्शन बना लिया यहाँ पर, और टाइमर के अंदर जाके मैंने यहाँ पर देखिए आपके जो टीटी बिट है यहाँ पर आई का, यहाँ पर टी जीरो की मैंने यहाँ पर टीटी बिट दे दी। ओके, देन टीटी बिट के बाद में मैंने यहाँ पर क्या दिया, एक आउटपुट सेक्शन के अंदर मैंने क्या किया, यहाँ पर एक आउटपुट दे दिया। और इस आउटपुट के अंदर जाके आउटपुट के अंदर आई कॉलन जीरो स्लैश जीरो मैंने यहाँ पर क्या दे दिया, इसका आउटपुट दे दिया। और डिस्क्रिप्शन का लिख लेते हैं कि ये हमारे पास क्या है, यहाँ पर लैंप है। ओके, तो मैंने यहाँ पर एडिट डिस्क्रिप्शन को ऑन किया और यहाँ पर लैंप लिखा, और लैंप कौन सा है यहाँ पर बात करें लैंप वन है, क्लियर। और मैंने लैंप वन यहाँ पर इसका नेम दे दिया। ओके, तो इस तरह से हमारे पास पहला लैंप लग चुका है। अब बात करते हैं दूसरे लैंप के बारे में। तो दूसरा लैंप आपके पास क्या होगा, यहाँ पर पहला लैंप जब आपके पास यहाँ पर ऑफ होगा तो दूसरा लैंप आपके पास ऑन होना चाहिए। उसका भी जो टाइमिंग है वो कितने सेकंड के लिए है, यहाँ पर 15 सेकंड के लिए है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, और रंग्स को ऐड करने की जरूरत है मुझे यहाँ पर, तो मैं रंग्स को ऐड कर देता हूँ। अब देखिए मैं टाइमर के अंदर चलता हूँ, टाइमर के अंदर मैं T on timer control Z, इसके अंदर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो मैंने यहाँ पर टी ऑन टाइमर यहाँ पर दे दिया है। और इससे रिलेटेड मैं जो आउटपुट है उसको भी दे देता हूँ यहाँ पर, ये आउटपुट दे दिया और यहाँ पर इससे रिलेटेड इनपुट भी दे दिया, क्लियर। अब देखिए पहले इसके टाइमर के अंदर की सारी चीजें डाल देते हैं, फिर उसके बाद बात करेंगे यहाँ पर इसको इनेबल कैसे कराना है। तो मैंने टाइमर के अंदर टाइमर दे दिया, प्रीसेट वैल्यू मैंने 15 दे दी है और इसको सेट कर दिया। देन बात करें इसके लिए भी मुझे टीटी बिट की जरूरत है, क्योंकि इसको ऑन 15 सेकंड के लिए करना है, तो मुझे टीटी बिट के देने चाहिए, तो मैं टीटी बिट यहाँ पर दे रहा हूँ। देन मैं बात करूँ आउटपुट के लिए, तो मैं आउटपुट जो है आपके पास यहाँ पर वन दे रहा हूँ यहाँ पर। ओके, मैंने आउटपुट वन दे दी यहाँ पर। अब बात करते हैं इसके डिस्क्रिप्शन के बारे में, तो एडिट डिस्क्रिप्शन मैंने ऑन किया। देन मैंने यहाँ पर लैंप आपके पास बात करें यहाँ पर टू इसका नाम दे दिया यहाँ पर। Okay, lamp one and lamp two दे दिया मैंने यहाँ पर, और आपके पास एक ही मैंने ऑन बटन लिया है और एक ही ऑफ बटन लिया है। अब बात करें देखिए टाइमर टू जो है उसको यहाँ पर इनेबल कराना पड़ेगा। इनेबल कराने के लिए मुझे इनेबल सिग्नल चाहिए। अब इनेबल सिग्नल चाहिए तो देखिए हम इनेबल जो सिग्नल है हम ऐसा यूज कर सकते हैं कि जो टी वन जो आपका टी जीरो टाइमर है, टी जीरो टाइमर मतलब फर्स्ट टाइमर जो है आपके पास यहाँ पर, उस फर्स्ट टाइमर का हम यहाँ पर टीटी बिट की जगह हम यहाँ पर क्या करें, हम यहाँ पर डन बिट को यूज कर लेते हैं। देखिए डन बिट को यूज करने का क्या फायदा है यहाँ पर कि जैसे ही टीटी बिट ऑफ होगी डन बिट ऑन हो जाती है, और डन बिट ऑन ही चाहिए क्योंकि जैसे ही टीटी बिट ऑफ होगी तो आपका लैंप नंबर वन जो है वो ऑन रहेगा 15 सेकंड के लिए, फिर ऑफ हो जाएगा। देन आपका डन बिट ऑन होगी तो डन बिट से क्या होगा, आपका जो टाइमर नंबर टू है, जो टाइमर टी फोर कॉलन वन है आपके पास यहाँ पर, वो क्या होगा, ऑन हो जाएगा। और जब वो ऑन हो जाएगा आपके पास यहाँ पर, तो लैंप नंबर टू का जो टीटी बिट है वो इनेबल हो जाएगा, इनेबल हो जाएगा तो लैंप नंबर टू ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूं, जो आपके पास फर्स्ट टाइमर की जो डन बिट है, यस आपके पास बात करें यहाँ पर टी फोर कॉलन जीरो की जो डन बिट है उसको यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यूज कर रहा हूं एज ए इसके ट्रिगरिंग के लिए, मतलब जो टाइमर है उस टाइमर को ट्रिगर देने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, डन बिट को यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यूज कर रहा हूँ। क्लियर। तो अब तक हमारा सेट हो चुका है, लेकिन अब हाँ यहाँ पर एक और फिर से प्रॉब्लम हो चुकी है। प्रॉब्लम ये हो चुकी है, यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर मैंने क्या किया है, जैसे ही मैं यहाँ पर देखिए इसके 15 सेकंड ऑन हो जाते हैं, मतलब इसके 15 सेकंड पूरे कंप्लीट हो जाते हैं, तो इसके 15 सेकंड कंप्लीट होने पर, मतलब आपका जो टाइमर नंबर जो two T colon four one है आपके पास यहाँ पर टाइमर, उस टाइमर के जो 15 सेकंड कंप्लीट हो जाते हैं, तो उस कंप्लीट होने के बाद आपके पास कोई यहाँ पर रिवर्स प्रोसेस नहीं चलेगा। मतलब मैं बात करूं इसको सिग्नल देने के लिए कोई नहीं है। ये एक बार काउंटर कंप्लीट हो जाएगा, मैं आपको एक रन करके बता देता हूं आपके पास क्या प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। तो आ, अभी तक तो मैंने सारी चीजें सेट कर रखी है, सारी चीजें ऑन कर दी है, मैंने होल्डिंग दे चुके हैं यहाँ पर। देन मैं बात करूँ, देखिए यहाँ पर चलते हैं डाउनलोडिंग, देन ओके, इसको यस करते हैं, देन यस करते हैं और ऑनलाइन चलते हैं और यहाँ पर रन मोड के अंदर चलते हैं, राइट। तो अभी मैंने कोई सिग्नल नहीं दिया है। अब मैं बात करूंगा इसके लिए इनपुट के लिए। मैं इनपुट को क्या करता हूँ, यहाँ पर टॉगल बिट से ऑन करता हूँ। मेरा टाइमर नंबर देखिए वन ऑन हो चुका है यहाँ पर, और मैं इनपुट को आप चाहें तो यहाँ से हटा सकते हैं क्योंकि आपके पास होल्डिंग है। तो देखिए ये आपके पास क्या हो रहा है, एट तक पहुंच चुका है यहाँ पर। आपके पास लैंप नंबर वन जो है वो ऑन हो चुका है, क्लियर। ये जैसे ही फिफ्टीन सेकंड कंप्लीट होगा, लैंप नंबर वन ऑफ हो चुका है और लैंप नंबर टू ऑटोमेटिकली ऑन हो चुका है। क्यों हो चुका है? डीएन बिट आपके पास ऑन हो चुकी है, क्लियर। इसको भी हम यहाँ पर फिर से देख लेंगे, ओके। देन आपके पास बात करें, देखिए ये फिफ्टीन सेकंड के लिए ऑन होगा एंड यहाँ पर बात करें, देखिए फिफ्टीन सेकंड के लिए ऑन हो चुका है, यस, और यहाँ पे फिर से बंद हो गया। लेकिन आपके पास यहाँ पर बात करें लैंप नंबर वन ऑन नहीं हुआ है। लैंप नंबर वन वापस ऑन कब होगा? यदि हमारे पास यहाँ पर एक्यूमुलेटर की वैल्यू जीरो हो जाए, यस, जीरो से वापस काउंटिंग होना चाहिए। मतलब मुझे एक्यूमुलेटर की वैल्यू को क्या करना है, यहाँ पर रीसेट करना है कुल मिला के। तो रीसेट करने के लिए मुझे एक रीसेट बटन चाहिए और रीसेट बटन के लिए मैं यहाँ पे करूंगा, देखिए यहाँ पर अपना एक लॉजिक्स लगाऊंगा। उस लॉजिक्स को जरा समझते हैं क्या लॉजिक्स लगाने वाले हैं यहाँ पर। आ, मैं चलता हूँ इसके ऑफलाइन मोड के अंदर और इसको सेव नहीं करते हैं यहाँ पर अभी, ओके। तो देखिए यहाँ पर क्या लगा सकते हैं लॉजिक्स कि हमारा जो टाइमर टू है, मतलब आपके पास बात करें टी फोर, आपके पास वन जो टाइमर है, उस टाइमर के आपके पास दो और बिट है आपके पास, एक इनेबल बिट है, एक डन बिट है। तो क्यों ना मैं डन बिट का यहाँ पे यूज किया जाए, और डन बिट का यूज कहाँ पे किया जाए, मैं इस वाले सिग्नल के लिए डन बिट का यूज करना चाहूंगा यहाँ पर। अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, डन बिट यूज करूंगा, टाइमर के अंदर जाऊंगा और टाइमर के अंदर जाके आ, इसका जो डन बिट है, मतलब आपका जो दूसरा टाइमर है उसकी डन बिट को क्या करूंगा यहाँ पर सेट कर दूंगा और बस मैं इसको छोड़ दूंगा यहाँ पर। अब यहाँ पर ये जो मेरा सिस्टम है वो यहाँ पे क्या हो चुका है, looping System काम कर चुका है। देखिए मैं एक बार रन कर देता हूँ, फिर मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ किस तरह से ये काम करता है यहाँ पर। देन देखिए मैं यहाँ पर रन कर रहा हूँ, then okay online yes and go online. अब बात करते हैं रन के लिए, तो मैं रन करता हूँ, देन यस करता हूँ, क्लियर। तो अभी मेरा सिस्टम क्या हो चुका है, ऑफ हो चुका है। देन मैं बात करूँ यहाँ पर मैंने टॉगल बिट प्रेस किया और इस टॉगल बिट को ऑफ कर देता हूँ। आपका टाइमर स्टार्ट हो चुका है, देखिए यहाँ पर पहुंच चुका है फाइव तक, सिक्स, अब हमें वेट करना पड़ेगा फिफ्टीन तक। तो ये देखिए फिफ्टीन तक आपके पास क्या लैंप नंबर वन ऑन है, क्लियर। जैसे ही फिफ्टीन कंप्लीट हो जाता है आपके पास यहाँ पर आपका जो लैंप नंबर वन है वो यहाँ पर ऑफ हो चुका है। देन लैंप नंबर टू जो है वो स्टार्ट हो चुका है, ओके। लैंप नंबर टू आपका स्टार्ट हो चुका है, ये फिफ्टीन तक चलेगा। अब देखिएगा यहाँ पर जैसे ही फिफ्टीन होगा ये वैल्यू जीरो हो जाएगी। जीरो होते ही आपके पास क्या होगा, यहाँ पर बात करें आपके पास वैल्यू वापस स्टार्ट हो जाएगी और लैंप वापस स्टार्ट हो जाएगा वन। देखिए ये जीरो हो गई, zero one two three start हो चुका है, क्लियर।
तो इस तरह से आप अपना सिस्टम बना सकते हैं looping के लिए। लेकिन मैंने क्या कंसेप्ट लगाया है उसको जरा यहाँ पर समझ लेते हैं एक बार के लिए। तो मैं सिस्टम को क्या करता हूँ, यहाँ पर देखिए अब ये रनिंग टाइम चलेगा, इनफाइनाइट टाइम तक चलेगा, जब तक आप इसे यहाँ पर बंद नहीं कर देते तब तक। देखिए ये आपका नीचे वाला चालू हो गया, फिर वापस बंद हो जाएगा, फिर वापस ऑन हो जाएगा। तो अब इसे रोकना भी है, तो इसको रोकने के लिए यहाँ पर बात करें, आप यहाँ पर ऑफ प्रेस बटन को यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपका सारा सिग्नल टूट जाएगा और सारे सिग्नल टूटने के बाद ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरह से आप सारे सिग्नल को एक साथ ब्रेक कर सकते हैं। ओके, देन चलते हैं ऑफलाइन मोड के अंदर। मैं इसको सेव नहीं करता हूँ और इसके पीछे का क्या लॉजिक्स है उसको जरा समझते हैं यहाँ पर। ओके, तो मैं लॉजिक्स को समझाता हूँ यहाँ पर। लॉजिक्स मैंने क्या लगाया है यहाँ पर। ओके, जरा अब लॉजिक्स को देखें यहाँ पर कि लॉजिक्स क्या लगाया गया है मैंने यहाँ पर। तो देखिए आपके पास पहले मैंने क्या किया है यहाँ पर, आपके पास ये हमारे पास स्टार्टिंग है, ये हमारे पास एनसी है, देन उसके बाद यहाँ तक आपको क्लियर हो चुका होगा क्योंकि ये आपके पास होल्डिंग का प्रोसेस है। क्लियर? और इससे रिलेटेड बात करूँ तो ये मेरा आउटपुट है, देन आपके पास यहाँ पर है। देन मैं बात करूँ यहाँ पर आपके पास आउटपुट और उसके बाद आपके पास क्या है यहाँ पर आपका टाइमर है। ओके, और ये टाइमर क्या है वन है। देन यहाँ पर बात करें, ओके, और उसके बाद बात करूँ यहाँ पर आपके पास ये टाइमर की बिट हो गई यहाँ पर। यहाँ पर बात करें आपके पास एक बिट लगा देता हूँ एंड ये क्रॉस, एक काम करते हैं यहाँ पर दो बिट लगा देते हैं और इस तरह से, और ये क्रॉस, राइट। देन बात करें ये आपके पास आउटपुट नंबर वन हो गया यहाँ पर एंड उसके बाद देखिए आपके पास यहाँ से फिर से बिट है और यहाँ पर फिर से आपके पास क्या है टाइमर है और टाइमर नंबर क्या है टू है। देन मैं बात करूँ यहाँ पर फिर से आपके पास ये बटन है एंड आपके पास बात करें यहाँ पर आपके पास क्या है लैंप है। क्लियर? और यहाँ पर बात करें तो देखिए यहाँ पर आपके पास इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे बाइनरी है, बाइनरी है, यहाँ पर भी आपके पास क्या है बाइनरी का यूज किया गया है यहाँ पर, बाइनरी बिल बाइनरी बिट्स का यूज किया है यहाँ पर। और यहाँ पर मैंने क्या किया टीटी बिट यूज किया है वन नंबर का, मतलब आपका जो टाइमर नंबर वन है उसका टीटी बिट का यूज किया है। ओके, और यहाँ पे मैं बात करूँ आपके पास, और इसके लिए बात करें तो ये लैंप नंबर वन है आपके पास यहाँ पर। देन यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर हमने क्या यूज किया डीएन बिट यूज किया और डीएन बिट किसकी की है वन की यूज की है। ओके, ये टाइमर ऑन हो चुका है। देन उसके बाद बात करूँ यहाँ पर आपके पास क्या है टीटी बिट है, टीटी बिट किसकी है आपके पास यहाँ पर, और टीटी बिट टू की है एंड आपके पास बात करें ये लैंप नंबर टू है। और यहाँ पर हमने क्या किया डीएन बिट का किसका यूज किया है यहाँ पर बात करें डीएन बिट मैंने यहाँ पर यूज किया है किसका टू का। अब देखिए क्या प्रोसेस होता है यहाँ पर, ये प्रोसेस आपके पास रन होगा। यस, यहाँ पर मैं जिसको ऐसे ही क्रॉस करूंगा, मतलब यहाँ पर इसको जैसे ही प्रेस करूंगा ये एनओ है एनसी के अंदर हो जाएगा, एनसी हो जाएगा, तो ये आपके पास क्या होगा ऑन हो जाएगा, ये ऑन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर मैंने क्या यूज किया है एनसी का यूज किया है, एनसी का यूज किया है तो एनसी क्या करेगा यहाँ पर आपका सिग्नल को देने जाएगा, लेकिन आपका यहाँ पर ओपन दिखेगा, लेकिन हमने बाइनरी को ऑन कर दिया है तो बाइनरी को ऑन करते ही ये आपका क्या हो गया ऑन हो गया, ऑन हो गया, टाइमर आपके पास चलने लग गया, टाइमर चलने लग गया, टीटी बिट ऑन हो गई, टीटी बिट ऑन हो गई, लैंप आपके पास ऑन हो गया। पहले 15 सेकंड तक टीटी बिट ऑन रहेगी और लैंप आपके पास क्या रहेगा यहाँ पर ऑन रहेगा। ओके, आफ्टर 50 सेकंड के बाद बात करूं यहाँ पर, ये आपके पास ऑफ हो जाएगा, ये आपके पास ऑफ हो जाएगा। देन डीएन बिट आपके पास वन की इनेबल हो जाएगी और आपका जो टाइमर टू है वो 15 सेकंड के लिए क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। जैसे ही टाइमर 15 सेकंड के लिए ऑन होगा यहाँ पर, देन आपके पास यहाँ पर टीटी बिट इनेबल हो जाएगी। टीटी बिट इनेबल हो जाएगी, लैंप आपके पास क्या होगा, ऑन हो जाएगा। मतलब लैंप की बात करूँ ये आपके पास क्या होगा, ऑन हो जाएगा। देन आपके पास बात करें डन बिट को कोई प्रॉब्लम नहीं है, डन बिट तो ऑन ही रहेगी, डन बिट आपके पास बंद होने वाली नहीं है। आफ्टर 15 सेकंड के बाद, मतलब यहां पर तो आपके पास 15 सेकंड आपके पास ऑलरेडी है, यहां पर आपके पास आफ्टर 15 सेकंड के बाद मैं बात करूं TT bit off, TT bit off तो लाइट ऑफ हो गई, यहां पर ऑन लैंप ऑफ हो गया। लेकिन अब यहां पर क्या होना चाहिए, डन बिट को इनेबल होना चाहिए। यस, डन बिट क्या होगा यहां पर, इनेबल होगा। डन बिट इनेबल होगा, लेकिन डन बिट की जो हमने बिट यहां पे यूज की है वो यहां पर क्या है आपके पास, एनसी है। एनसी है तो ये क्या करेगा, एनओ में कन्वर्ट करेगा। एनसी क्या करेगा आपके पास यहां पर एनओ में कन्वर्ट करेगा। एनओ में कन्वर्ट किया तो यहां से जो आने वाला सिग्नल था, यहां से जो आने वाला सिग्नल था वो यहां पर क्या हो चुका है, ब्रेक हो चुका है। अब जब ब्रेक हो चुका है यहां पर सिग्नल, तो यहां पर ये जो टाइमर है, इस टाइमर को जो सिग्नल पहुंचा रहा था, जो उसको 15 सेकंड तक रोके रखा था, वो अब क्या करेगा, इसको जीरो कर देगा। क्या कर देगा, जीरो कर देगा। क्यों करेगा, क्योंकि टाइमर के अंदर यदि सिग्नल जाना बंद कर देता है, जस्ट लाइक मैं यहां पे बात करूं, मैं यहां पर एक स्विच लगाता हूं और उसके बाद मैं क्या लगाता हूं, यहां पर टाइमर लगाता हूं यहां पर, और जैसे ही मैं स्विच को ऑन करता हूं टाइमर की काउंटिंग स्टार्ट हो जाएगी। ओके, टाइमर की काउंटिंग स्टार्ट होगी, टाइमर, टाइमर क्या 15 तक चला जाएगा। ओके, जैसे ही यहां पर यदि ये सिग्नल को मैं यहां पर कोई प्रेस नहीं करता तो ये 15 तक रहेगा, उसके बाद रुक जाएगा आपका, और आपका इनेबल बिट, आपका बात करें डीएन बिट ऑन रहेगी। लेकिन जैसे ही मैं इस टाइमर के सिग्नल को ऑफ कर देता हूं यहां पर, तो ये 15 से क्या हो जाएगा, वापस अपने जीरो पोजीशन पे चला जाएगा। तो यहां पर हमने क्या किया, डन बिट को इनेबल किया, इनेबल किया तो ये आपके पास क्या होगा, जीरो हो गया। ये जीरो हो गया, इसका मतलब डीएन बिट जो थी आपके पास वो इनेबल थी, वो इनेबल से क्या हो चुकी है, डिसेबल हो चुकी है। डिसेबल मतलब ऑफ हो चुकी है, ऑफ हो चुकी है तो ये टाइमर की काउंटिंग भी यहाँ पे क्या हो चुकी है आपका, जीरो सेट हो चुकी है। अब जब ये जीरो सेट हो चुकी है तो इसकी डन बिट जो थी पहले क्या थी आपके पास, एनसी थी, और इसके 15 सेकंड होने के बाद क्या हुई, एनओ हुई थी। एनओ होने के बाद यहां पर क्या होगी, वापस ये किसमें चली जाएगी, एनसी के अंदर चली जाएगी। एनसी के अंदर चली जाएगी तो आपके पास यहां से वापस क्या होगा, सिग्नल स्टार्ट हो जाएगा, और ये सिग्नल को वापस क्या करेगा, काउंटिंग 15 तक रिवर्स वापस स्टार्ट करना शुरू करवा देगा। तो हुआ क्या है प्रोसेस यहां पर कि ये जो डन बिट है, ये जो डन बिट है यही आपके पास क्या करेगा, लूपिंग कराने का काम करेगा आपके पास सिग्नल के लिए। जैसे ही आप यहाँ पे क्या करेंगे, डन बिट इनेबल होगी, इनेबल होगी तो ये एनसी क्या करेगा, एनओ में कन्वर्ट करेगा, एनओ में कन्वर्ट करेगा तो सिग्नल को ब्रेक कर देगा, सिग्नल ब्रेक कर तो ये आपका जो looping system है वो जीरो के अंदर चला जाएगा। देन आपके पास फिर से क्या होगा, यहाँ पर बात करें सब कुछ जीरो हो गया, सब कुछ जीरो हो गया तो ये डन बिट को वापस आपके पास किसमें होना पड़ेगा, एनसी के अंदर आना ही पड़ेगा। और जैसे ये एनसी के अंदर आएगा आपका सिस्टम क्या हो जाएगा, वापस लूपिंग के अंदर चला जाएगा। क्लियर। मैं यहाँ पर आपको फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ पर तो देखेंगे आप, यहाँ पर मैं इसको डाउनलोडिंग करता हूँ एंड डाउनलोडिंग करके ऑन करता हूँ।
Then clear, then go online and बात करें यहाँ पर रन मोड के अंदर चलें एंड रन मोड के अंदर स्टार्ट कर देता हूँ। क्लियर। अब जैसे ही देखिए मैं सिग्नल को ऑन करता हूँ, एक काम करते हैं इसके टाइमर को थोड़ा कम कर देते हैं ताकि थोड़ा फास्ट फास्ट दिखाई दे यहाँ पर। ओके, आ, इनकी टाइमिंग को कम करके मैं यहाँ पे फाइव सेकंड कर देता हूँ और इसकी टाइमिंग को कम करके फाइव सेकंड कर देता हूँ। क्लियर। और डाउनलोडिंग चलते हैं, then okay, then yes and go online and बात करें यहाँ पर run mode, then okay. Okay, मैं यहाँ पर टॉगल प्रेस करता हूँ, ये टॉगल प्रेस किया, आपका देखिए मैं टॉगल बिट को ऑफ कर देता हूँ, आपका जो टाइमर है वो वन टू थ्री फोर फाइव तक पहुंच गया। ओके, आपका लैम्प टू ऑन हो चुका है, लैम्प टू के तक फोर गया, फिर वापस देखिए लैम्प ऑन वन हो गया। क्लियर, लैम्प वन आपके पास फाइव सेकंड के लिए ऑन रहेगा। देन आपके पास देखिए लैम्प टू वापस ऑन हो चुका है, लैम्प टू ऑन होते के बाद आपके पास बात करें देखिए आपके पास लैम्प वन वापस ऑन हो गया। इस तरह से आपका जो प्रोसेस है वो चलता रहेगा आपके पास इनफाइनाइट टाइम तक। लेकिन यहाँ पर बात करें मुझे सारे सिस्टम को बंद करना है यहाँ पर, तो देखिए सिग्नल कहाँ से आ रहा था, स्टार्टिंग सिग्नल कहाँ से आ रहा है, स्टार्टिंग सिग्नल यहाँ से आ रहा है, फिर यहाँ से रोटेट हुए आपका रंग नंबर टू में जा रहा है, रंग नंबर टू से रंग नंबर थ्री, रंग नंबर फोर, रंग नंबर फाइव तक चला रहा है यहाँ पर। अच्छा देखिए रंग नंबर वन के अंदर से ही मैं सिग्नल को ब्रेक कर दूं तो ये क्या कर रहा है, पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो क्या हो जाएगा यहाँ पर शट डाउन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर फाइव के बाद फिर से वापस वन पे पहुंच चुका है यहाँ पर। ओके, यदि मैं इसको यहाँ से ही बंद कर देता हूँ, यस टॉगल बटन से बंद कर देता हूँ, तो पूरा का पूरा सिस्टम क्या हो गया, शट डाउन हो चुका है। क्लियर। तो इस तरह से आप अपने सिस्टम के अंदर, मैं बात करूं यहाँ पर पीएलसी सिस्टम के अंदर आप क्या कर सकते हैं, लूपिंग को यहाँ पर एड ऑन कर सकते हैं। क्लियर। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, लूप लगा सकते हैं। तो लूपिंग लगाने का एक बेस्ट मेथड है यहाँ पर, हमारे पास इसके अलावा और कोई सिस्टम नहीं होता जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, लूपिंग लगा सकते हैं यहाँ पर। तो हम यहाँ पर क्या करें, हमारे यहाँ पर लॉजिक्स के थ्रू यहाँ पर लूपिंग लगा सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा लूपिंग कैसे लगानी है यहाँ पर। ओके, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के अंदर। Till then good bye.